क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है देखो, if u is equal to tan inverse of y by x, find the value of doh square u upon doh x square plus doh square u upon doh y square. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए सबसे पहले हमें गिवन फंक्शन को एज it is लिखना होगा और इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए हम लोग ये वाले एरो से शुरुआत करेंगे। उसके साइड में मैंने गिवन फंक्शन को एक बार एज it is लिख दिया हुआ है। नेक्स्ट स्टेप पे हमें क्या करना होगा, u इस फंक्शन का एक बार डेरिवेटिव करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, लेकिन जो डेरिवेटिव करना है वो पार्शियली डेरिवेटिव करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। इसका मतलब y variable को हमें क्या करना होगा, एज अ कांस्टेंट ट्रीट करना है, राइट। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे partially differentiating u with respect to x। तो यहाँ पर लिखना है हमें पार्शियली, पार्शियली लिखा differentiate, partially differentiate u with respect to x। ठीक है, partially differentiate u with respect to x लिखने के कारण हमें u को लेफ्ट साइड में कैसे लिखना है, doh u by doh x लिखना है। जैसे कि इससे पहले बताया कि इस साइन को डेल भी के यूज़ करते हैं या फिर डेवा यूज़ करते हैं या फिर डो यूज़ किया जाता है, कोई कोई इसको डेल्टा भी कहता है, राइट। लेकिन मैं यहाँ पर डो यूज़ कर रहा हूँ और जिसका मतलब क्या होता है, पार्शियली डेरिवेटिव ही होता है। तो ये doh u by doh x यानी कि एक्स के साथ हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे यू इस फंक्शन का पार्शियली डिफ्रेंशिएट करेंगे, जिसमें अभी जब वाई वेरिएबल अगर आता है तो उसको कॉन्स्टेंट ट्रीट किया जाएगा, राइट। तो ये doh u by doh x तो लिख दिया लेफ्ट साइड में, is equal to tan inverse x का सबसे पहले हमें नॉर्मली डेरिवेटिव कर देना है। तो tan inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है, one upon one plus x square. देखो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ साइड में, जो फॉर्मूला मैं यूज़ करूँगा वो फॉर्मूला मैं साइड में लिख देता हूँ। If y is equal to tan inverse x, ये बेसिक फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा है। तो उसका डेरिवेटिव देखो क्या हो जाएगा, then d y by d x is equal to then d y by d x, यानी कि वाई इस फंक्शन का डेरिवेटिव किया है with respect to x, then d y by d x is equal to क्या हो जाएगा, one upon one plus x square होता है, राइट। अगर y equal to tan inverse x है तो उसका डेरिवेटिव क्या होगा, d y by d x is equal to one upon one plus x square ये होगा। तो लेफ्ट साइड में क्या होगा, देखो ये tan inverse y by x के इस फंक्शन के ऊपर tan inverse x का डेरिवेटिव क्या होता है, one upon one plus x square होता है। यहाँ पर tan inverse y by x दिया हुआ है, यानी कि x की जगह पे y by x ये वाले वेरिएबल्स आए हुए हैं। तो उसका डेरिवेटिव अगर करेंगे तो हमें क्या लिखना होगा, सबसे पहले one upon one plus x square, यानी कि x की जगह पे आए हुए टर्म का भी हमें स्क्वायर करना होगा, तो, तो हम लोग लिख देंगे y square upon x square लिखेंगे। इसके बाद x की जगह पे कोई भी अगर अलग बात पॉइंट आता है या फिर फंक्शन होता है, x की जगह पे यहाँ पे y by x दिख रहा है ना, इसका मतलब ये अलग ही हो गया। अगर x की जगह पे कुछ भी अलग फंक्शन होता है तो उसका फर्दर डेरिवेटिव करना होता है विथ रिस्पेक्ट टू x ही करना होगा यहाँ पर, क्योंकि लेफ्ट साइड में हमने लिखा है doh u by doh x. ठीक है, तो ये one upon one plus y square upon x square लिखने के बाद ये जो वाई बाई एक्स है उसका ही फर्दर डेरिवेटिव करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो जिसमें वाई को कॉन्स्टेंट करना है, तो ये वाई कांस्टेंट साइड में रहेगा और वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, minus one upon x square. क्या होगा, वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव होता है minus one upon x square. तो वाई बाई एक्स में वाई को अगर हम लोग साइड में रहेंगे ले ले लेंगे तो वन बाई एक्स ही बचेगा, उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, minus one upon x square. तो ये माइनस लिख दिया अपॉन में एक्स स्क्वायर कर दिया, ठीक है। इसको एक राउंड ब्रैकेट में लिख देंगे, राइट। नेक्स्ट स्टेप में ये जो भी लिखा है उसका हमें क्या करना होगा, सिंप्लीफिकेशन करना होगा। तो सिंप्लीफिकेशन करते वक्त देखो क्या किया जाएगा, डिनोमिनेटर में क्रॉस मल्टीपल करेंगे तो वो क्या रहेगा, x square plus y square upon x square. Upon का एक्स स्क्वायर हमें ऊपर लिखना होगा न्यूमरेटर में, तो ये ऊपर में लिख दिया अपॉन का एक्स स्क्वायर, डिनोमिनेटर में रहेगा x square plus y square, और यहाँ पर डॉट लिखने के बाद दूसरे राउंड ब्रैकेट में क्या था, minus y upon x square, ठीक है। तो यहाँ से ये एक्स स्क्वायर और नीचे का एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो क्या टर्म बचेगा, minus y upon x square plus y square, ये वाला टर्म बचेगा, जिसके लेफ्ट साइड में क्या होगा, do u by do x होगा, राइट। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना है, इसका ही फर्दर डिफ्रेंशिएट कर देना है with respect to x, right. तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे again partially differentiating with respect to x, again लिखा partially P A R T I A double L Y, again partially differentiate with respect to x, ठीक है। तो अगेन डिफ्रेंशिएट करने के कारण ये do u by do x का क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑर्डर पार्शियली डेरिवेटिव हो जाएगा। तो सेकेंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव लिखेंगे लेफ्ट साइड में do square u upon do x square से, ठीक है। तो इज इक्वल टू आएगा, ये फॉर्मूला किसका डिफ्रेंशिएट करना है हमें, minus y upon x square plus y square का डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। अभी यहाँ पे एक पॉइंट आता है, ध्यान दो, वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, minus one upon x square. Formula side में लिख लेता हूँ, देखो यहाँ पर if y is equal to one upon x होता है, then then d y by d x क्या यूज होगा, then d y by d x is equal to minus one upon x square ये यूज होगा, राइट। अगर y equal to one by x है तो d y by d x क्या आएगा, minus one upon x square. तो अभी देखो यहाँ पर ये तो do u by do x is equal to minus y upon x square plus y square है, इसका ही हमें पार्शियल डिफ्रेंशिएट करना है, जिसमें minus y is the constant, तो माइनस वाई को हम लोग साइड में रखेंगे। माइनस वाई को साइड में लिखने के बाद हमारे पास क्या दिखाई देगा, function one upon x square plus y square दिखाई देगा, राइट। लेकिन ये one upon x square plus y square है, ये कहाँ पर आया, इस एक्स की जगह पे आया हुआ है, यानी कि वन अपॉन एक्स, तो वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव होता है minus one upon x square. तो माइनस वाई साइड में लेने के बाद हमें हमें क्या दिखाई देगा, one upon x square plus y square दिखाई देगा, जिसमें मैं कह रहा हूँ x square plus y square ये वाला टर्म डिनोमिनेटर में एक्स की प्लेस पे आ रहा है। तो अगर वन अपॉन एक्स होता है तो उसका डेरिवेटिव करते हैं हम लोग minus one upon x square, तो only one upon x square plus y square अगर रहेगा तो उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, minus one upon x square plus y square का होल स्क्वायर। मतलब जैसे कि एक्स अगर एक्स होता है, एक्स की जगह पे कुछ भी आएगा तो उसका भी हमें स्क्वायर करना होगा, और उसके बाद जो एक्स के प्लेस पे आता है उसका भी फर्दर डेरिवेटिव करना होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब देखो इसका सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव कैसा हो जाएगा, माइनस फाइव तो साइड में रहेगा और ये minus one upon x square plus y square का स्क्वायर आ जाएगा, और उसके बाद जो एक्स की जगह पे आया था उसका भी फर्दर डेरिवेटिव, तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, और वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव जीरो कंसिडर करना होगा। क्यों? क्योंकि हम लोग सेकेंड पार्शियली ऑर्डर डेरिवेटिव कर रहे हैं जो वो भी विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं इसके कारण, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में इसका सिंप्लीफिकेशन कैसे हो जाएगा, देखो लेफ्ट साइड में तो ये do square u upon do x square आएगा, Is equal to क्या हो जाएगा, ये माइनस साइन और ये माइनस साइन प्लस, ऊपर आएगा टू एक्स वाई और डिनोमिनेटर में आएगा x square plus y square का भी होल स्क्वायर, ठीक है। ये अपना एक पार्ट हो जाता है जिसको हम लोग नंबर वन से रिप्रेजेंट कर देते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना होगा, जो गिवन फंक्शन है यू उसको पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है अभी विथ रिस्पेक्ट टू वाई के साथ, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे now partially now partially differentiate u with respect to what y, ठीक है। तो इसके कारण यू अगर y के साथ पार्शियल डिफ्रेंशिएट होगा तो हमें लेफ्ट साइड में क्या लिखना होगा, do u by do y लिखना होगा, राइट, इज इक्वल टू, अभी देखो फंक्शन क्या था, tan inverse y by x था, तो tan इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, one upon one plus x square, लेकिन यहाँ पर x की जगह पर क्या दिख रहा है, y बाय एक्स दिख रहा है, इसके कारण tan inverse y by x का डेरिवेटिव हमें क्या लिखना होगा, one upon one plus x square, यानी कि x की जगह पे आया हुआ टर्म क्या है वो y बाई एक्स का हमें होल स्क्वायर लिखना होगा, राइट, डॉट। इसके बाद x की जगह पे अगर कोई भी अलग फंक्शन होता है तो उस फंक्शन का फर्दर डेरिवेटिव किया जाता है। तो हमें फर्दर डेरिवेटिव किसका करना है, y बाई एक्स फंक्शन का फर्दर डेरिवेटिव करना है विथ रिस्पेक्ट टू वाई के साथ करना है। तो y का डेरिवेटिव वन हो जाएगा, एज अ कांस्टेंट साइड में क्या रहेगा, वन अपॉन एक्स रहेगा, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे वन अपॉन एक्स। नेक्स्ट स्टेप पे हमें सिंप्लीफिकेशन करना है ये वाले पार्ट का, तो ये वाले पार्ट का फर्दर सिंप्लीफिकेशन में यहाँ पर साइड में लिख लेता हूँ, वो क्या हो जाएगा x square plus y square upon x square, तो अपॉन का एक्स स्क्वायर मैं ऊपर लिख देता हूँ एडजस्ट कर कर, तो ये एक्स स्क्वायर ऊपर ही लिख दिया, डिनोमिनेटर में रहेगा x square plus y square रहेगा, ये डॉट वन अपॉन एक्स, ठीक है। तो यहाँ से नेक्स्ट स्टेप में ये न्यूमरेटर का एक्स स्क्वायर और डिनोमिनेटर का एक्स कैंसिल हो जाएगा, एक एक्स कैंसिल हो जाएगा और न्यूमरेटर में एक बार एक्स बचेगा, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर do u by do x कैसे रहेगा, सिंप्लीफिकेशन करने के बाद ऊपर एक्स नीचे x square plus y square, ठीक है। इस स्टेप का अगेन पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना होगा विथ रिस्पेक्ट टू वाई, तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे again partially again partially differentiate differentiate what with respect to y. तो लेफ्ट साइड में ये सेकेंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव दिखाएगा देखा, यानी कि हमें क्या लिखना है, do square u upon do y square लिखना है इज इक्वल टू, अभी देखो यहाँ पर x को कांस्टेंट समझकर साइड में लिख लो, x को कांस्टेंट समझकर अगर हम लोग साइड में लिख देंगे तो हमारे पास क्या बचा है, देख बचेगा one upon x square plus y square बचेगा, राइट। देखो फंक्शन में क्या था, x upon x square plus y square था, राइट, जिसमें मैंने कहा कि x को साइड में लिख दो, x को अगर साइड में लिख देंगे तो क्या बचेगा, one upon x square plus y square बचेगा, ठीक है। ये ये जो one upon x square plus y square जो है वो कैसे है, स्टैंडर्ड फॉर्मूले किसके साथ मैच करेगा, वन अपॉन एक्स के साथ, राइट। और वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, minus one upon x square होता है। तो ये one upon x square plus y square, ये जो एक्स की जगह पे आया हुआ टर्म है तो उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, minus one upon x square, यानी कि एक्स की जगह पे आया हुआ टर्म का स्क्वायर, और उसके बाद उसका भी फर्दर डेरिवेटिव करना है विथ रिस्पेक्ट टू वाई, क्यों, क्योंकि यहाँ पर अगेन पार्शियली डिफ्रेंशिएट किया जा रहा है with respect to y, right. तो ये एक्स साइड में लेने के बाद हमें क्या दिखाई देगा, one upon x square plus y square, उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, minus one upon X square plus y square का भी whole square, right. X square plus y square का होल स्क्वायर ये ब्रैकेट में लिख दिया, और x square plus y square ये जो टर्म है एक्स के जगह पे आया हुआ था उसका further derivative with respect to y अगर करेंगे तो क्या हो जाएगा, ओनली टू वाई हो जाएगा, राइट। इसको भी अगर हम लोग सिंप्लीफाई करके लिखेंगे नेक्स्ट स्टेप में तो क्या लिख सकते हैं, ऊपर माइनस यहाँ पर two times of x y, denominator में क्या आएगा x square plus y square का भी होल स्क्वायर, ठीक है। इसको नंबर टू पुट कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना होगा, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू का ऐड कर देना है, राइट। इक्वेशन वन में देखो क्या आया हुआ था, do square u upon do x square is equal to two x y numerator में, डिनोमिनेटर में x square plus y square का होल स्क्वायर। और इक्वेशन नंबर टू में क्या दिख रहा है हमें, do square u upon do y square is equal to minus two x y upon x square plus y square का भी होल स्क्वायर, राइट। तो इतना हमें पता चल रहा है कि एडिशन करने के बाद इक्वेशन वन और टू का एडिशन करने के बाद राइट साइड में आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये लिख देंगे यहाँ पर adding one and two, equation one and two ऐसा लिखा तो भी चलेगा, यहाँ पर इक्वेशन ये टर्म या फिर वर्ड मैंने यूज़ नहीं किया है। Adding one and two, left side में रिजल्ट क्या आएगा, do square u upon do x square plus यहाँ पर राइट साइड में लिखना है हमें do square u upon do y square is equal to, यहाँ पर डायरेक्टली जीरो लिख सकते हैं, वो राइट साइड के टर्म लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो अपने आप में कैंसिल ही हो जाएगा अपोजिट साइन में। इक्वेशन वन के अंदर आया हुआ टर्म प्लस में और इक्वेशन नंबर टू के अंदर आया हुआ टर्म है वो माइनस में, तो प्लस माइनस होने के कारण वो राइट साइड में इक्वल टू जीरो ही आएगा, तो डायरेक्ट लिखा तो भी चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं हमारा ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है आज के लेक्चर में। इसके बाद दूसरी कंसेप्ट के ऊपर और कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। नेक्स्ट देखो हेडिंग क्या दिया हुआ है, first order partial derivatives of composite function. Composite function मतलब क्या होता है, अगर स्टैंडर्ड फंक्शन है मान के चलो कि कॉस एक्स है, लेकिन एक्स के जगह पे कुछ अलग फंक्शन हो जाएगा अगर आएगा तो उसको क्या कहेंगे हम लोग, कंपोजिट फंक्शन कहेंगे। देखो यहाँ पर फंक्शन क्या दिया हुआ है, u is equal to cos x होता है ना स्टैंडर्ड फंक्शन में, u is equal to cos x होता है, लेकिन यहाँ पर x ना देते हुए वहाँ पर x की जगह पर एक दूसरा टर्म दिया हुआ है, यानी कि एक दूसरा फंक्शन दिया हुआ है, तो इसको क्या कहते हैं, कंपोजिट फंक्शन कहते हैं या फिर फंक्शन ऑफ अ फंक्शन ऐसा भी कह सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन हमें दिया है if u is equal to cos of bracket के अंदर root x plus root y, prove that x do u by do x plus y do u by do y plus half bracket के अंदर root x plus root y dot sine of root x plus root y bracket close is equal to zero, ठीक है। ये हमें प्रूव दैट करना होगा। तो सबसे पहले इसको हमें स्टार्ट करते हुए, इस आंसर को स्टार्ट करते वक्त गिवन फंक्शन को एक बार एज it is लिख देना है। यहाँ पर ये एरो कर दिया, इस एरो के बाद हम लोग गिवन फंक्शन को एक बार एज it is लिख देंगे। U is equal to वो क्या आएगा, cos of root x plus root y, ठीक है। तो देखो प्रूव दैट वाले पार्ट में हमें क्या दिख रहा है, do u by do x दिख रहा है, इसका मतलब गिवन फंक्शन का हमें पार्शियली डिफरेंशिएट करना है एक बार विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के साथ, सो एक्स के साथ, राइट। तो हमें यहाँ पे लिखना होगा partially Partially differentiate u with respect to what, x, right. तो partially differentiate u with to x लिखने के बाद u को कैसे लिखेगा, लिखेंगे हम लोग लेफ्ट साइड में do u by do x लिखेंगे इज इक्वल टू साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस, कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है माइनस साइन, तो ये माइनस साइन लिखकर हमें जो रेडियन एंगल है वो पहले एज इट इज लिखना होगा, यानी कि root x plus root y. इसके बाद रेडियन एंगल में से हमें सिर्फ एक्स के साथ ही पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है, यानी कि वाई का डेरिवेटिव अगर करेंगे तो वो जीरो हो जाएगा, राइट। तो रूट एक्स का डेरिवेटिव कितना होता है further one upon two times of root x होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एक्स को हमें sorry do u by do x को हमें एक्स से मल्टीपल करना होगा, क्योंकि प्रूव that वाले पार्ट में do u by do x को एक्स से मल्टीपल किया गया है, इसके कारण हमें do u by do x को भी एक्स से मल्टीपल करना होगा। तो नेक्स्ट स्टेप में अगर हम लोग do u by do x को एक्स से मल्टीपल करेंगे तो देखो क्या चेंजेस हो जाएंगे। ये एक्स लिखा, do u by do x लिख दिया इज इक्वल टू यहाँ पर ये माइनस है, आगे क्या है one upon two root x है। अगर इसको हम, हम लोग एक्स से मल्टीपल करेंगे तो एक्स के अंदर दो रूट होते हैं, यानी कि root x into root x होता है, तो एक रूट एक्स कैंसिल हो जाएगा और एक बार रूट एक्स बचेगा, राइट। तो क्या हो जाएगा वो minus root x by two dot sine of root x plus root y, ठीक है, यही टर्म आ जाएगा। क्या कहा, multiplying both side by x करने के कारण यहाँ पर भी एक्स आएगा, यहाँ पर भी एक्स आएगा, लेकिन एक्स अपॉन रूट एक्स कितना होता है, रूट एक्स होता है, तो वो रूट एक्स आगे लिखा, उसके अपर में ये टू लिख दिया, ये वाला टू लिख दिया, आगे sine of bracket of bracket के अंदर root x plus root y as it is लिख दिया, राइट। तो ये हो गया अपना पार्ट वन हो जाएगा, हो गया ये, इसको लिखेंगे वन। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, गिवन फंक्शन you को पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू वाई। तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग partially differentiate u with respect to y अभी, राइट। तो लेफ्ट साइड में लिखना होगा हमें do u by do y लिखना होगा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, आ जाएगा कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है माइनस साइन, तो ये माइनस साइन जो रेडियन एंगल है वो as it is, after that जो रेडियन एंगल में टर्म दिख रहा है उसका फर्दर डेरिवेटिव करना है विद रिस्पेक्ट टू वाई के साथ, राइट। तो रूट एक्स का डेरिवेटिव नहीं आएगा और रूट वाई का डेरिवेटिव क्या बनेगा one upon two times of root y, right. Next step पे हमें इसी फंक्शन को जो भी लास्ट स्टेप में आंसर मिला है उसको multiplying both side by y करना होगा। क्यों? क्योंकि प्रूव that वाले पार्ट में do u by do y के साथ मल्टीपल में हमें वाई दिख रहा है इसके कारण, राइट। तो हम देखो नेक्स्ट स्टेप ऐसा लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, multiplying both side by y direct लिख दिया कर दिया तो भी चलेगा। तो ये वाई लिखा, लेफ्ट यहाँ पर आएगा do u by do y is equal to ये माइनस तो एज इट इज़ रहेगा। यहाँ पर मान के चलो कि हम लोगों ने y के साथ मल्टीपल किया है तो यहाँ पर y है, तो y अपॉन रूट वाई कितना आएगा, रूट वाई आएगा। तो ये रूट वाई आगे लिखा, उसके साथ ये अपॉन का टू लिख दिया और साइड में ये साइन वाला टर्म लिखेंगे हम लोग। साइन ऑफ क्या आएगा, root x plus root y आएगा, राइट। रूट वाई लिख दिया, ये नंबर टू हो गया। तो नेक्स्ट स्टेप पे हमें क्या करना है, इक्वेशन वन और टू को ऐड कर देना है। इक्वेशन वन देखो यहाँ पे दिख रहा है और इक्वेशन नंबर टू यहाँ पर है, दोनों का ऐड करना है। तो adding one and two simply लिख देंगे, ये लिखा adding वन एंड टू, राइट। तो adding one and two A double D I N G है, ये एडिंग वन एंड टू करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में लेफ्ट साइड में क्या आएगा, x do u by do x आ जाएगा और प्लस यहाँ पर रहेगा y do u by do y रहेगा, राइट। इज इक्वल टू में इन दोनों टर्म का एडिशन हो रहा था राइट साइड में, जिसमें कॉमन टर्म हमें क्या दिख रहा है, minus sine of root x plus root y upon two, ये हमें कॉमन टर्म दिख रहा है तो उस कॉमन टर्म को लिख देंगे माइनस ये वन बाई टू भी था साथ में, ब्रैकेट के अंदर ये साइन लिखेंगे sine of root x plus root y, ये कॉमन टर्म है, राइट साइड की टर्म अगर ऐड करेंगे तो ये कॉमन टर्म निकलेगा और ब्रैकेट में क्या रहेगा फिर root x plus root y रहेगा, राइट। ब्रैकेट के अंदर आएगा root x plus root y. तो ये नेक्स्ट स्टेप में हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इक्वेशन वन और टू का एडिशन करने के बाद हमें राइट साइड में एज अ कॉमन टर्म क्या आएगा, minus one by two sine of root x plus root y, ये टर्म कॉमन बाहर आएगा जो कि मैंने यहाँ पर लिया है, और ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, root x plus root y, ये टर्म बचेगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या कर सकते हैं, राइट साइड का ये जो भी पार्ट है उसको हम लोग लेफ्ट साइड में लिख सकते हैं, राइट। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, ये x do u by do x left वाला part as it is plus y do u by do y, ये भी हमें एज इट इज लिखना होगा। राइट साइड में ये जो भी माइनस वाला टर्म है वो हम लोग लेफ्ट साइड में लिख देंगे तो उसे प्लस में लिखना होगा, राइट। तो ये one by two as it is, उसके साथ पहले ये लास्ट वाला टर्म लिख देंगे root x plus root y, और उसके साथ साइन वाला टर्म लिख दिया बाद में sine of root x plus root y. Right side वाला टर्म अगर हम लोग लेफ्ट साइड में लेते हैं तो राइट साइड में कुछ नहीं बचेगा, वहाँ पर हमें ज़ीरो लिखना होगा, ठीक है। तो लास्ट स्टेप में जो भी हमें मिला है वही पॉइंट हमें प्रूव दैट में पूछा गया था, तो यहाँ पर पूछे गए क्वेश्चन के अंदर प्रूव दैट वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो जाता है, राइट। अभी देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, if u is equal to bracket के अंदर है one minus two x y plus y square to the power minus one by two, prove that x do u by do x minus y do u by do y is equal to y square dot u cube, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए हमें यू करने के करने के लिए इस ये वाले एरो से शुरुआत करनी है। उसके बाद हमें गिवन फंक्शन यू को एक बार एज इट इज लिखना होगा, तो ये यू लिख दिया, यू ब्रैकेट के अंदर one minus two times of x y plus y square to the power minus one by two है, ठीक है। तो इस हमें क्या करना है, प्रूव दैट करते हुए u do u by do x निकालना होगा और ये do u by do y निकालना होगा। Do u by do x निकालने के बाद उसको एक्स के साथ मल्टीपल करना है, do u by do y निकालने के बाद उसको वाई के साथ मल्टीपल करना है। ये दोनों जो फंक्शन आएंगे अलग अलग उसको सब्ट्रैक्ट करना होगा, ठीक है, क्योंकि बीच में माइनस है इसके कारण। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो गिवन फंक्शन यू लिख दिया है उसका पार्शियली डिफ्रेंशिएट किया जाएगा विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के साथ, राइट। बिफोर दैट हम लोग जो फॉर्मूला यूज़ करेंगे यहाँ पर, वो फॉर्मूला मैं यहाँ पे साइड में लिख लेता हूँ। देखो फॉर्मूला कौन सा यूज़ होगा, if y is equal to x to the power n, ये बहुत ही बेसिक फॉर्मूला डेरिवेटिव्स का। If y is equal to x to the power n अगर होता है then D y by d x क्या आएगा देखो, then d y by d x is equal to n आगे x to the power n minus one होता है, राइट। ये बहुत ही बेसिक फॉर्मूला राइट साइड में लिखा हुआ डी का बहुत ही बेसिक फॉर्मूला है। तो partially differentiate u with respect to x लिखने के बाद देखो क्या करना कर, करना है हमें, ये लिखा partially differentiate u with respect to x, right. तो लेफ्ट साइड में ये हो जाएगा do u by do x हो जाएगा इज इक्वल टू, ये पूरा ब्रैकेट एक्स की जगह पे आया हुआ मानो और उसके पावर में एन है, तो ये एक्स की पावर में अगर एन होता है तो उसका डेरिवेटिव कैसे किया जाता है, n x to the power n minus one किया जाता है, राइट। ये पावर में माइनस हाफ था, ये माइनस हाफ पहले हमें शुरुआत में लिखना होगा, माइनस हाफ शुरुआत में लिखा, एक्स की जगह पे आया हुआ टर्म हमें एज it is लिखना है, one minus two times of x y plus y square, ये एज it is लिखा। उसके पावर में क्या था, एन माइनस वन, यानी कि minus one by two minus one, वो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री बाई टू हो जाएगा, राइट। और इसके बाद हमें जो एक्स की जगह पे आया हुआ था उसका भी नेक्स्ट स्टेप में पार्शियल डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के साथ, राइट। तो देखो ब्रैकेट के अंदर क्या लिखेंगे, वन का तो डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा क्योंकि one is a constant, minus sign as it is रहेगा, two y is the constant, x का डेरिवेटिव रहेगा वन, ठीक है। तो हम लोगों को माइनस टू वाई ही लिखना होगा, राइट। वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव तो कम्प्लीटली जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बचेगा, ओनली माइनस टू वाई बचेगा। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, देखो ये इसको x से मल्टीपल करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, इसको x से मल्टीपल करेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, x do u by do x मिल जाएगा। तो ये x लिखा लेफ्ट साइड में, यहाँ पर do u by do x कर दिया, x से मल्टीपल करना है तो ये क्या हो जाएगा, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा, अपॉन का टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर एक्स वाई लिख दिया, right, one minus two times of x y plus y square, और पावर में क्या था, माइनस थ्री बाई टू था, वो भी एज it is लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दो थोड़ा सा, ये एक्स वाई फिर से लिख देता हूँ मैं, एक्स वाई फिर से लिख दिया, ब्रैकेट में क्या है, one minus two x y plus y square to the power minus three by two है, जिसमें से हम हम लोग minus one by two to the power cube लिख सकते हैं। देखो कैसे, one minus two times of x y plus y square, तो यहाँ से मैं क्या कह रहा हूँ, ये माइनस वन बाई टू को मैंने सेपरेट कर दिया और वो एक स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिख कर उसके पावर में मैंने थ्री लिख दिया, चलेगा ना। A to the power m to the power n, a to the power m n ही होता है, यानी कि माइनस थ्री बाई टू की पावर में अगर थ्री है तो ये नेक्स्ट स्टेप पे माइनस थ्री बाई टू हो सकता है, राइट। लेकिन यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आया हुआ टर्म क्या है, हमारा गिवन फंक्शन है, राइट, और जिसकी वैल्यू कितनी है, यू है। इसका मतलब हम लोग इस स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आए हुए टर्म को यू लिख सकते हैं। लेफ्ट साइड में क्या है इसके, x do u by do x है। तो नेक्स्ट स्टेप में मैं तो लेफ्ट साइड वाला पार्ट एज it is लिख कर एक्स वाई भी एज it is लिख कर स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आए हुए टर्म को यू से रिप्लेस कर देंगे और यू की पावर में कितना रहेगा, क्यूब रहेगा, राइट। तो नेक्स्ट स्टेप में देखो कैसे आ जाएगा, लेफ्ट साइड वाला x do u by do x as it is लिख दिया, ये एक्स वाई भी एज it लिख दिया। स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आए हुए टर्म को हम लोग यू से रिप्लेस कर देंगे, उसके पावर में कितना था, यू क्यूब था, ठीक है। इसको लिख देंगे इक्वेशन नंबर वन। एंड अभी गिवन फंक्शन यू को हमें पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू वाई के साथ, एंड पार्शियली, पार्शियली लिख दिया, partially differentiate, partially differentiate u with respect to y, ठीक है। तो इसके कारण हमें यू को कैसे लिखना है, लेफ्ट साइड में do u by do y लिखना है, ये do u by do y लिख दिया इज इक्वल टू, शुरुआत तो वैसे ही होगी जैसे कि x to the power n का डेरिवेटिव क्या होता है, n x to the power n n minus one होता है। ये माइनस हाफ एन की जगह पे आया, उसको पहले शुरुआत में लिखना होगा। ये माइनस हाफ ब्रैकेट के अंदर one minus two x y plus y square to the power minus three by two ही होगा, राइट। इसका partially differentiate with to y होने के कारण y का ही डेरिवेटिव करना है, x का डेरिवेटिव डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, राइट। यहाँ पर देखो y का डेरिवेटिव कितना होगा, वन हो जाएगा, तो ये माइनस टू एक्स लिख देंगे, ब्रैकेट के अंदर ये माइनस टू एक्स आएगा और ये वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, प्लस टू वाई, तो ये प्लस टू वाई लिख दिया यहाँ पर राउंड ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना होगा, ये जो भी लास्ट स्टेप में हमें मिला है उसको मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाय क्या कर देना है, वाई कर देना है, क्योंकि प्रूव that वाले पार्ट में do u by do y के साथ वाई मल्टीपल किया गया था इसके कारण, राइट। तो देखो हम लोग यहाँ पर लास्ट स्टेप में जो भी मिला है उसको वाई से मल्टीपल करना है हमें, लेफ्ट साइड में तो y do u by do y आ जाएगा, राइट, इक्वल टू, तो ये माइनस हाफ एज it लिख देता हूँ, या फिर इस ब्रैकेट के अंदर से माइनस साइन अगर मैं बाहर लेता हूँ, माइनस टू को बाहर ले लेता हूँ, क्या कहा, इस ब्रैकेट के अंदर से माइनस टू को बाहर ले लेता हूँ, लिया हुआ माइनस टू कॉमन बाहर, इस माइनस के साथ अगर आता है तो वो प्लस हो जाएगा, और ये टू और ये अपॉन का टू कैंसिल हो जाएगा, राइट। तो इस ब्रैकेट में से माइनस टू बाहर लेने के बाद इस माइनस वन बाई टू के साथ वो कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या ब्रैकेट के अंदर एक्स माइनस वाई बचेगा, राइट। तो ये एक्स माइनस वाई तो बचेगा, वो एज it लिख दिया राउंड ब्रैकेट के अंदर one minus two x y plus y square के पावर में कितना था, माइनस थ्री बाई टू था, जिसमें से हम लोग क्या करेंगे, one minus two x y, two x y plus y square से minus one by two power को सेपरेट कर देंगे और उसके पावर में कितना लिखेंगे, थ्री लिख देंगे, राइट। और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आए हुए फंक्शन का ही मतलब क्या हो रहा है, यू, ये गिवन फंक्शन हो रहा है, तो इसके कारण हमें नेक्स्ट स्टेप में कैसा करना होगा, ये y do u by do y लिखा is equal to x minus y, ये भी एज it लिख दिया। नेक्स्ट स्टेप में ये यू क्यूब हो जाएगा, राइट। तो इसको लिख देंगे इक्वेशन नंबर टू, या फिर इसको भी एक थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, x do u by do sorry y do u by do y लिखा is equal to x u cube कर दिया minus y dot u cube कर दिया, राइट। तो यहाँ पर ये बन गया अपना इक्वेशन नंबर टू। इक्वेशन वन और टू के बीच में क्या करना है, हमें सब्ट्रैक्शन करना है, क्योंकि प्रूव that वाले पार्ट में x do u by do x minus y do u by do y था, इसके कारण, राइट। तो हमें क्या करना है, equation number one minus equation number two कर देना है। तो लेफ्ट साइड में क्या लिखना है हमें, x do u by do x, x do u by do x minus y do u upon do y, right, equal to. तो राइट साइड में इक्वेशन नंबर वन में क्या था, देखो इक्वेशन नंबर वन के अंदर ऊपर लिखा हुआ ये equation number one, right side में है एक्स वाई का यू क्यूब, एक्स वाई और यू क्यूब, तो एक्स लिखा वाई लिखा u cube minus equation number two के अंदर क्या है, एक्स यू क्यूब है minus y dot u cube है। इन सब में से क्या कॉमन बाहर आता है, यू क्यूब कॉमन बाहर आता है, यू क्यूब तो कॉमन बाहर आता है, लेकिन ये टर्म कैंसिल नहीं हो रहे, ठीक है, राइट साइड में कि कुछ टर्म कैंसिल नहीं हो रहे, तो हमें क्या करना होगा, इसका मतलब ये आंसर सॉल्व करते वक्त कहीं ना कहीं मिस्टेक हुई है। तो मिस्टेक तो मुझे यहाँ पर मिल गई, क्या मिली मिस्टेक, देखो ये do u by do y, यहाँ से हम लोगों ने इस ब्रैकेट में से माइनस टू कॉमन बाहर निकाला था, ये माइनस टू लिया हुआ, माइनस वन बाई टू के साथ बैलेंस करने के बाद यहाँ पर क्या बचेगा, ब्रैकेट के अंदर एक्स माइनस वाई बचेगा, राइट। लेकिन नेक्स्ट स्टेप में मैंने क्या किया हुआ है, साथ में do you by do Y के साथ वाई से मल्टीपल किया हुआ है, इसका मतलब मुझे यहाँ पर भी एक एक्स्ट्रा वाई लेना पड़ेगा ना, तो वो एक्स्ट्रा वाई मैं यहाँ पे लिया नहीं था, सिर्फ ब्रैकेट के अंदर से माइनस टू कॉमन बाहर लिया, वो माइनस टू इस वन बाई टू के साथ कैंसिल कर दिया, ब्रैकेट के अंदर बचेगा एक्स माइनस वाई। लेकिन इसके साथ इसके नेक्स्ट स्टेप में अगर वाई मल्टीपल हो जाता है लेफ्ट साइड पे, तो राइट साइड में भी वाई मल्टीपल किया हुआ मुझे दिखाना होगा। तो एक्स माइनस वाई इस ब्रैकेट के बाहर मुझे ये वाई लेना था, क्योंकि लेफ्ट साइड में लिया तो यहाँ पर भी बैलेंस होने के लिए राइट साइड में भी वाई लेना था। अगर ये वाई एक्स माइनस वाई इस ब्रैकेट के अंदर चला जाएगा तो ये एक्स माइनस वाई का टर्म क्या हो जाएगा, एक्स वाई और माइनस वाई स्क्वायर रहेगा, राइट। तो वो मैं आगे कर देता हूँ, ये राइट साइड वर्क का पार्ट मिटाकर एक्स वाई, वो ये वाई एक्स के साथ मल्टीपल होगा तो एक्स वाई माइनस ये वाई माइनस वाई के साथ मल्टीपल होगा तो माइनस वाई स्क्वायर, राइट। और ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आया हुआ टर्म you और उसके पावर में क्यूब, तो ये यू और उसके पावर में क्यूब, थोड़ा सा करेक्शन कर दिया। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, एक्स वाई का यू क्यूब हो जाएगा, राइट। तो देखो एक्स वाई और ये क्यूब, तो एक्स शुरुआत में लिख देता हूँ, एक्स लिखा यहाँ पर और ये वाई ओवरराइट करना पड़ा, एक टर्म अपना रह गया था इसके कारण, x y into u cube और ये minus y square into u cube, minus y square का यू क्यूब, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर टू अभी अपना प्रॉपर बना है, सही बना है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, equation number one minus equation number two करना था। ये इक्वेशन नंबर वन का पार्ट है, x y u cube minus करना था, माइनस क्या करना था, सेकेंड इक्वेशन, लेकिन माइनस के बाद ये सेकेंड इक्वेशन करना था, उसको हम लोग ब्रैकेट में लिख देंगे, राइट। तो ये इसको मिटा देता हूँ, फिर से प्रॉपरली लिखूंगा। इक्वेशन नंबर वन का पार्ट क्या है, एक्स वाई का यू क्यूब, उसके बाद माइनस, माइनस के बाद ब्रैकेट दो, और सेकेंड टर्म क्या है इक्वेशन नंबर टू के, x y u cube minus y square u cube, right. तो ये राउंड ब्रैकेट क्लोज कर दिया। नेक्स्ट स्टेप में अगर हम लोग राउंड ब्रैकेट को ओपन कर देंगे, उसके बाद माइनस साइन है, इसके कारण अंदर के टर्म के साइन चेंज हो जाएंगे, प्लस के माइनस और माइनस के प्लस हो जाएंगे। तो ये x y u cube as it is, ये minus x y u cube और ये minus y square u cube का हो जाएगा plus y square u cube हो जाएगा, राइट। तो ये प्लस माइनस वाले टर्म कैंसिल हो जाएगा, राइट साइड में क्या बचेगा, only y square dot u cube ही बचेगा। ये हमारा प्रूव that वाले पार्ट में यही था। राइट साइड में क्या आना चाहिए था, y square dot u cube आना चाहिए था, और इसके लेफ्ट साइड में एक बार हम लोग ये दिया हुआ गिवन फंक्शन को लिख देंगे, that is x do u by do x plus, plus नहीं माइनस है y do u by do y. Given function को नहीं लिखना था इसके लेफ्ट साइड में, जो प्रूव दैट वाले पार्ट में पूछा था ना लेफ्ट साइड में, वो वाला पार्ट हमें लिखना होगा, राइट। तो ये क्वेश्चन हमारा यहाँ ही पे कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद सेम कंसेप्ट के ऊपर एक दूसरा और एक क्वेश्चन कर लेते हैं, जो क्वेश्चन यूनिवर्सिटी में कई बार पूछा हुआ है, यानी कि 2010, 12 में और 10, 15 में पूछा हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है, if u is equal to log of tan x plus tan y, prove that sine two x dot do u by do x plus sine two y do u by do y is equal to two, ठीक है। तो ये कर दिया एरो, इस एरो से हमें इस क्वेश्चन को आंसर के लिए शुरुआत करनी है। सबसे पहले गिवन फंक्शन को हमें एज इट इज लिखना होगा। तो एज इट फंक्शन क्या दिया हुआ है, u is equal to log of tan x plus tan y, ठीक है, ये लिख दिया एज इट इज। हमें क्या करना होगा, u इज गिवन फंक्शन का पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है, एक बार x के साथ और एक बार y के साथ। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे पार्शियली, पार्शियली लिख दिया differentiate u with respect to x के साथ, ठीक है। लॉग x, यहाँ पे मैं बेसिक फॉर्मूला लिख देता हूँ, if y is equal to log x होता है, लॉग x कहा, if y equal to log x होता है देन उसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, dy by D x क्या बनेगा, लॉग x का डेरिवेटिव होता है वन अपॉन एक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो x की जगह पे ये पूरा ब्रैकेट दिख रहा है बड़ा सा, जिसके अंदर x की जगह पे क्या टर्म दिख रहा है हमें, tan x plus tan y दिख रहा है। तो लॉग x का डेरिवेटिव होता है वन अपॉन एक्स, तो इसके कारण अगर हम लोग u का पार्शियली डेरिवेटिव करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, ये टर्म पूरा x की जगह जगह के पर जगह पर आने के कारण हमें कैसा लिखना होगा, लेफ्ट साइड में तो ये do u by do x लिखेंगे is equal to right side में वन अपॉन एक्स की जगह पे आया हुआ टर्म अपॉन में लिखना होगा, that is one upon tan x plus tan y लिखना है। इतना समझ में आया होगा, राइट। तो ये one upon tan x plus tan y तो लिख दिया। आफ्टर दैट जो एक्स की जगह पे आता है ना, यही पूरा टर्म एक्स की जगह पे आया हुआ है, उसका फर्दर डेरिवेटिव होगा। लेकिन फर्दर डेरिवेटिव हमें किसके साथ करना है, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के साथ ही करना है, क्योंकि लेफ्ट साइड में do u by do x लिखा है इसके कारण। तो फर्दर डेरिवेटिव tan x का हमें करना होगा। tan x का फर्दर डेरिवेटिव कितना होगा, सेक्स स्क्वायर एक्स, क्या रहेगा, ये सेक लिखा, सेक स्क्वायर एक्स रहेगा। tan y का नहीं करना होगा क्योंकि y को हमें कॉन्सेंट्रेट करना है, पार्शियली डिफ्रेंशिएशन कर रहे इसके कारण, राइट। तो do u by do x का डिफ्रेंशिएशन कितना बनेगा, सेक्स स्क्वायर एक्स अपॉन में tan x plus tan y. Next step में हमें क्या दिख रहा है कि प्रूव दैट वाले पार्ट में do u by do x के साथ क्या मल्टीपल किया हुआ है, साइन टू एक्स। तो हमें भी ये स्टेप के बाद मल्टीप्लाइंग बोथ साइड पर साइन टू एक्स अप्लाई कर देना है, लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, डायरेक्टली हम लोग लिख देंगे sine multiplying both side पर साइन टू एक्स किया हुआ स्टेप। तो देखो लेफ्ट स्टेप में कैसा लिखना होगा, do u by do x के साथ हमें लेफ्ट साइड में लेना है साइन टू एक्स लिख लिया, तो ये do u by do x तो रहेगा। राइट साइड में भी ऑब्वियसली हम लोग साइन टू एक्स से मल्टीपल कर देंगे, ये sine two x right side में भी ले लिया। अपॉन में क्या आएगा, tan x plus tan y ये टर्म होगा।
और उसके साइड में क्या था, सेक्स स्क्वायर एक्स था, लेकिन सेक्स स्क्वायर का रेसिप्रोकल क्या होता है, कॉस होता है, तो हम लोग उसको one upon cos square x से भी रिप्लेस कर सकते हैं, राइट। और साइन टू एक्स का एक फॉर्मूला होता है अपने पास, क्या होता है, साइन टू एक्स का क्या फॉर्मूला आएगा, two sine x dot cos x. तो लेफ्ट साइड का sine two x do u by do x as it is, ये sine of two x do u by do x as it is is equal to sine two x का formula two sine x dot cos x upon में क्या आएगा, tan x plus tan y, tan x plus tan y एक राउंड ब्रैकेट के अंदर, और ये one upon cos square x था उसको भी एज इट इज़ ही लिख देंगे। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये कॉस एक बार है, ये कॉस स्क्वायर दो बार है, तो इनमें से एक कॉस कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे अपॉन में क्या रहेगा, कॉस एक्स रहेगा। ये जो अपॉन में कॉस एक्स है उसका हम लोग पेयर कर देंगे किसके साथ, न्यूमरेटर में आए हुए साइन एक्स के साथ। तो साइन अपॉन कॉस क्या कहा, साइन अपॉन कॉस बचेगा, तो साइन बाय कॉस को हम लोग क्या रिप्लेस कर सकते हैं, टेन एक्स से रिप्लेस कर सकते हैं। तो लेफ्ट साइड वाला पार्ट तो हमें एज इट इज़ लिखना होगा, ये sine two x dot do u by do x ये एज इट इज़ लिखा इज इक्वल टू, जैसे कि ये कॉस एक बार है, नीचे कॉस दो बार है, तो एक कॉस बचेगा, एक बार बचा हुआ कॉस को हमें साइन के साथ पेयर करना है, तो sine x by cos x tan x हो जाएगा। तो न्यूमरेटर, न्यूमरेटर में आएगा two times of tan x और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, tan x plus tan y, tan x plus tan y लिख दिया। ये हो गया अपना नंबर वन वाला पार्ट, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या करना होगा, गिवन फंक्शन यू को पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है विथ टू वाई के साथ। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे partially, partially differentiate u with respect to what, y. अगर यू को हम लोग पार्शियली डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू वाई, तो लेफ्ट साइड में हमें लिखना है do u by do y लिखना है। राइट साइड में क्या होगा, one upon tan x plus tan y आएगा, राइट। लॉग ऑफ फंक्शन क्या था, log of tan x plus tan y था, यू के साथ पार्शियल डिफ्रेंशिएट हो रहा है, तो लेफ्ट साइड में do u by do y is equal to one upon tan x plus tan y, और अभी ब्रैकेट के अंदर जो भी टर्म है एक्स की जगह पे आया हुआ उसका फर्दर डेरिवेटिव होगा विथ रिस्पेक्ट टू वाई के साथ। टेन एक्स का डेरिवेटिव जीरो और टेन वाई का डेरिवेटिव क्या लिखेंगे हम लोग, सेक्स स्क्वायर वाई लिखेंगे, राइट। तो नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर आ जाने के बाद हमें क्या करना होगा, do u by do y के साथ क्या मल्टीपल किया हुआ दिख रहा है प्रूव दैट वाले पार्ट में साइन टू वाई, तो इसके कारण हमें ये स्टेप के बाद मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाय क्या कर देना है, साइन टू वाई कर देना है। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे लेफ्ट साइड में ये साइन टू वाई लिख दिया multiple with do u by do y is equal to, यहाँ पर भी वन के जगह पर हम लोग सिंपली लिख देंगे साइन टू वाई लिख देंगे, साइन टू वाई लिखा, डिनोमिनेटर का टर्म एज इट इज लिखना है, that is tan x plus tan y, ये टर्म को एज इट इज लिख देना है। सेक्स स्क्वायर वाई का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, one upon cos square y ये हो जाएगा, राइट। जैसे कि पहले वाले स्टेप में हम लोगों ने एक फॉर्मूला यूज़ किया था, साइन टू एक्स का फॉर्मूला यूज़ किया, क्या किया था, two sine x dot cos x, तो साइन टू वाई का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, two sine y dot cos y ये हो जाएगा, राइट। अपॉन में क्या आएगा, Tan x plus tan y ये टर्म आ जाएगा, जिसको हम लोग राउंड ब्रैकेट में लिख लेते हैं, ऊपर भी राउंड ब्रैकेट के अंदर लिख लेते हैं। ये क्या था साइड में one upon cos square y था, राइट। तो ये cos y upon cos square y, एक कॉस कैंसिल हो जाएगा, डिनोमिनेटर में एक कॉस बचेगा। डिनोमिनेटर में जो कॉस बच रहा है उसको हम लोग साइन वाई के साथ पेयर कर देंगे, तो वो पेयर कैसा दिखाई देगा, न्यूमरेटर का साइन वाई, डिनोमिनेटर का cos y, sine y upon cos y, value क्या हो जाएगी, टेन वाई हो जाएगी, जिसे हम लोग नेक्स्ट स्टेप में लिख सकते हैं ये two times of tan y और अपॉन में आया हुआ term that is tan x plus tan y, और लेफ्ट साइड में क्या है अपने sine two y dot do u by do y, तो इसको हम लोग नंबर टू पुट कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप पे हमें इक्वेशन वन और टू का क्या कर देना होगा, एडिशन करना होगा। यहाँ पे लिख देंगे फिर adding one and two, adding equation one and two, ठीक है। तो लेफ्ट साइड में क्या रहेगा, sine two x plus sine two x dot आएगा, do u by do x, अभी plus sine two y do u by do y. Right side में देखो, राइट साइड में अगर हम लोग एडिशन करेंगे इक्वेशन वन और टू का, ये इक्वेशन वन दिख रहा है ऊपर two tan x upon tan x plus tan y, और ये इक्वेशन टू के अंदर क्या दिख रहा है राइट साइड में two tan y upon tan x plus tan y. Denominator same है दोनों में, तो दोनों में डिनोमिनेटर सेम होने के कारण उस डिनोमिनेटर को हमें एक ही बार लिखना होगा, that is tan x plus tan y, और न्यूमरेटर में एडिशन किसका हो जाएगा, two tan x plus two times of tan y. तो बहुत ही ऑब्वियस है, ऊपर से टू कॉमन बाहर आ रहा है तो उस टू को कॉमन बाहर लेना होगा। टू को कॉमन बाहर लेने के बाद tan x plus tan y बचेगा ब्रैकेट के अंदर, जो कि डिनोमिनेटर वाले टर्म के साथ कैंसिल हो जाएगा, तो हमें फाइनल आंसर क्या मिलेगा, टू मिल जाएगा। वही हमें प्रूव that part में पूछा हुआ था, राइट। तो देखो ये tan x plus tan y denominator का न्यूमरेटर का कैंसिल होकर हमें फाइनल आंसर क्या मिलेगा, राइट साइड में टू मिलेगा। यही हमें प्रूव that करने पूछे पूछा गया था। और लेफ्ट साइड में जो प्रूव that वाला पार्ट है उसका लेफ्ट साइड का पार्ट हम लोग एज इट इज लिख देंगे, that is sine two x dot do u by do x plus sine two y dot do u upon do y, ठीक है। तो यहाँ पर यह हमारा गिवन फंक्शन में, सॉरी ये गिवन इक्वेशन, सॉरी फंक्शन नहीं इक्वेशन नहीं, मुझे कहना है क्वेश्चन। तो यहाँ पर हमारा ये अभी जो क्वेश्चन कर रहे थे वो कंप्लीट हो जाता है, राइट। इसके बाद सेम कंसेप्ट के ऊपर दूसरा क्वेश्चन लिया है यहाँ पर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है अभी, if u is equal to e to the power x plus y upon e to the power x plus e to the power y, prove that u x plus u y is equal to u. ये जो you x लिखा है इसका ही मतलब क्या हो जाएगा, do u by do x हो जाएगा। ये अलग नोटेशन होगा पार्शियल डेरिवेटिव लिखने के लिए, दिखाने के लिए। और ये प्लस क्या है यू वाई, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये do u upon do y हो जाएगा, इज इक्वल टू यू. ये हमें गिवन फंक्शन के साथ ही शो that करना है।
तो इस क्वेश्चन का आंसर करते वक्त हमें पहले तो ये एरो निकालना है। एरो निकालने के बाद ये गिवन फंक्शन को एज इट इज़ लिख देना होगा। तो फंक्शन क्या है, u is equal to e to the power x plus y, power में ही एक्स प्लस वाई आया हुआ है और डिनोमिनेटर में e to the power x plus e to the power y। तो गिवन फंक्शन u का हमें पार्शियली डिफ्रेंशिएशन करना है विथ टू एक्स के साथ। तो लिख देंगे यहाँ पर partially differentiate u with respect to what, x। तो u का partially differentiation with to x होने के कारण लेफ्ट साइड में हमें लिखना है simply do u by do x। यहाँ पर u upon we का रूल यूज हो करना होगा डेरिवेटिव्स का। U by we rule क्या होता है वो मैं साइड में लिख लेता हूँ। देखो यहाँ पर if y equal to u upon v अगर ऐसा टर्म होता है, ये बहुत ही बेसिक फॉर्मूला है, then d y by d x क्या हो जाएगा, then d y by d x is equal to, ये सेंटर लाइन पुट कर दिया, नीचे we square रहेगा, पहले वी से शुरुआत करनी है तो वी यहाँ पे लिखना होगा हमें d u by d x, centre में माइनस आएगा, माइनस लिखने के बाद हमें यू लिखना पड़ेगा और यू लिखने के बाद we function का कर देंगे डेरिवेटिव्स, ठीक है। तो यू लिखा d v by d x कर दिया। यह है you upon we का रूल का फॉर्मूला जो कि हम लोग अभी यहाँ पर लेफ्ट साइड में अप्लाई कर देंगे। तो ये do u by do x लिखा हुआ है, ऊपर वाला फंक्शन you है, नीचे वाला फंक्शन we है, तो ये सेंटर लाइन पुट कर दिया। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, वी का स्क्वायर कर देंगे, तो ये e to the power x है plus e to the power y है, उसका स्क्वायर कर दिया, राइट। उसका स्क्वायर करने के बाद हमें शुरुआत किससे करनी है, वी से करनी है, तो वी वाला फंक्शन लिख देंगे e to the power x plus e to the power y, ये एज it is लिख दिया। आफ्टर that ये जो न्यूमरेटर में आया हुआ फंक्शन है उसका पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के साथ। तो e to the power x plus y का डेरिवेटिव क्या रहेगा, e to the power x plus y ही रहेगा। आफ्टर that जो ये एक्स प्लस वाई उसका भी फर्दर डेरिवेटिव अगर करेंगे विथ टू एक्स, तो एक्स का डेरिवेटिव वन, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, राइट। उसके बाद हमें माइनस साइन पुट करना है, माइनस साइन के बाद हमेशा हम लोग ब्रैकेट पुट किया करेंगे, एक से ज़्यादा टर्म है तो यहाँ पर मैंने ब्रैकेट पुट कर दिया। उसके बाद क्या लिखना है हमें, you as it is लिखना है। तो you function क्या है अपने पास, e to the power x plus y, तो ये एज it is लिख दिया e to the power x plus y। After that denominator में जो फंक्शन आया है वी, उसका पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के साथ। तो e to the power x का पार्शियली डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, e to the power x ही हो जाएगा, और e to the power y का डेरिवेटिव नहीं आएगा, वो जीरो यूज लिखना होगा क्योंकि वहाँ पर वाई ये वेरिएबल है और वाई को हम लोग एज अ कांस्टेंट ट्रीट कर रहे हैं अगर partially differentiation with respect to x के साथ हो रहा है तो, राइट। तो इसके साइड में हम लोग क्या लिख सकते हैं, simply e to the power x ही लिख सकते हैं। लास्ट में ये स्क्वायर ब्रैकेट कंप्लीट कर दिया, ये डिनोमिनेटर वाला लाइन हम मैं थोड़ा सा एक्सटेंड कर देता हूँ। नेक्स्ट स्टेप में न्यूमरेटर में हमें क्या कॉमन दिख रहा है, e to the power x plus y और ये to the power x plus y, ये कॉमन टर्म दिख रहा है ना, तो उसको हम लोग एज अ कॉमन बाहर ले लेंगे और तो फिर ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, e to the power x plus e to the power y minus e to the power x बचेगा, राइट। तो देखो लेफ्ट साइड में हमें क्या लिखेंगे, do u by do x लिख देंगे। कॉमन टर्म न्यूमरेटर से बाहर आ रहा है e to the power x plus y, bracket के अंदर बच रहे term e to the power x plus e to the power y minus e to the power x।
Square bracket close, upon में आएगा ये सेंटर लाइन पुट कर दिया, अपॉन में आएगा e to the power x plus e to the power y का होल स्क्वायर। न्यूमरेटर से ब्रैकेट के अंदर e to the power x minus e to the power minus x ये टर्म कैंसिल हो जाएंगे, तो इसके साथ में रिमेनिंग टर्म क्या बचेंगे, देखो राइट साइड में do u by do x तो लिख दिया, e to the power x plus y होगा, इसके साथ मल्टीपल में क्या रहेगा, e to the power y ये मल्टीपल में होगा, राइट। और अपॉन में e to the power x plus e to the power y का हमें होल स्क्वायर लिखना है, अपॉन में क्या लिखना है, e to the power x plus e to the power y का हमें लिखना है होल स्क्वायर। इसको कर देंगे number one. After that u इस फंक्शन का हमें पार्शियली डिफ्रेंशिएशन करना है अभी विथ रिस्पेक्ट टू वाई के साथ। नाउ, नाउ लिख दिया partially, partially differentiate u with respect to what, y के साथ अभी हम लोग पार्शियली डिफ्रेंशिएशन कर देंगे यू का। तो लेफ्ट साइड में क्या लिखना होगा हमें, do u by do y लिखना होगा, राइट। तो लेफ्ट साइड में लिख देंगे यहाँ पर हम लोग do u upon do y is equal to, फिर से हमें you upon we का रूल अप्लाई करना होगा क्योंकि वाई ये फंक्शन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में है। देखो यहाँ पर वाई ये फंक्शन ऊपर भी है नीचे भी, ऊपर यानी कि यू वाला पार्ट, we यानी कि नीचे वाला पार्ट। तो जो जिसका फॉर्मूला मैंने यहाँ पर साइड राइट साइड में लिखा हुआ है सेम फॉर्मूला हमें अप्लाई करना होगा। तो do u by do y, पहले तो मैं सेंटर लाइन पुट कर दूंगा you upon we का रूल होने के कारण, और अपॉन में we square कर देंगे। वी के टर्म टर्म क्या है, e to power x plus e to power y का होल स्क्वायर। We से शुरुआत करनी है तो वी वाला टर्म लिख दूंगा यहाँ पर e to power x plus e to power y एक ब्रैकेट के अंदर लिख दिया। आफ्टर that हमें यू का क्या करना है, पार्शियली डिफ्रेंशिएशन करना है विथ रिस्पेक्ट टू वाई। तो e to the power x plus y का डेरिवेटिव वही रहेगा itself. After that x plus y, y का डेरिवेटिव किया जाएगा विथ रिस्पेक्ट टू वाई, जिसमें वाई का डेरिवेटिव आएगा वन और एक्स का डेरिवेटिव नहीं लिखना है, वो जीरो होएगा, राइट। तो यहाँ पे देखो e to the power x plus y का derivative itself, after that y का डेरिवेटिव वन माइनस, माइनस के बाद ब्रैकेट, हमें यू वाला फंक्शन एज इट इज लिखना है। ई यू वाला फंक्शन क्या था, e to the power x plus y था। अभी v जो फंक्शन था उसका डेरिवेटिव करना है विथ रिस्पेक्ट टू वाई के साथ, तो वो क्या आ जाएगा, only e to the power y ही आएगा, e to the power x का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा। यहाँ पर क्लोजिंग स्क्वायर ब्रैकेट कर दिया, ये सेंटर लाइन थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग न्यूमरेटर में से क्या कॉमन बाहर ले सकते हैं, e to the power x plus y इस टर्म को बाहर ले सकते हैं। तो लेफ्ट साइड वाला part as it is, do u by do y ये वाला पार्ट एज इट इज, यहाँ पर इक्वल टू राइट साइड से क्या कॉमन अब बाहर आ रहा है, e to the power x plus y ये वाला टर्म बाहर आ रहा है, ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, e to the power x plus e to the power y minus e to the power y बचेगा, राइट। यहाँ पर ये क्लोजिंग स्क्वायर ब्रैकेट अपॉन में वी स्क्वायर लिखना है, यानी कि e to the power x plus e to the power y का होल स्क्वायर कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर से कौन सा टर्म कॉमन कैंसिल हो रहा है, e to the power y minus e to the power minus y ये वाला टर्म कैंसिल हो रहा है, राइट, ये प्लस माइनस में होने के कारण। तो हमें बचे हुए टर्म्स लिखने होंगे। लेफ्ट साइड में आएगा do u by do y as it is, Is equal to यहाँ से आएगा e to the power x plus y dot e to the power x ही आ जाएगा अपॉन में e to the power x plus e to the power y का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको लिख देंगे equation number two. Equation number one और टू का हमें नेक्स्ट स्टेप में क्या कर देना होगा, एडिशन कर दे, कर देना होगा। ये देखो इक्वेशन नंबर वन क्या दिख रहा है, do u by do x, और ये equation number two do u by do y. इनके बीच में राइट साइड में कौन सा टर्म हमें कॉमन दिख रहा है, e to the power x plus y upon e to the power x plus e to the power y का होल स्क्वायर, ये वाला हमें कॉमन टर्म दिख रहा है। तो नेक्स्ट स्टेप में हमें लिखना है एडिंग वन एंड टू, ये एडिंग वन एंड टू कर दिया। लेफ्ट साइड में क्या रहेगा, do u by do x plus right side में आएगा डो यू बाय डो, ये मतलब लेफ्ट साइड में do u by do x plus do u by do y is equal to क्या कर सकते हैं हम लोग, ये कॉमन आया हुआ टर्म बाहर निकल ले लेते हैं, e to the power x plus y e to the power x plus e to the power y का होल स्क्वायर कर दिया। ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, e to the power x plus e to the power y बचेगा, राइट। ये एक बार है, नीचे सेम टर्म दो बार है, यानी कि एक बार कैंसिल हो जाएगा डिनोमिनेटर में से, तो क्या रहेगा e to the power x plus y upon में e to the power x plus e to the power y, जो कि वैल्यू क्या है, गिवन फंक्शन यू ही है। और लेफ्ट साइड में हम लोग क्या लिख देंगे यहाँ पर, do u by do x plus do u by do y लिख देंगे। दैट इज गिवन फंक्शन जिस तरीके से पूछा था उसको हम लोग लिख देंगे, that is do u by do x मतलब ही क्या, u x plus do u by do y का मतलब ही क्या, u y is equal to zero, ठीक है। तो इस सेम कंसेप्ट के ऊपर अभी हमारा ये जो क्वेश्चन हमने लिया था वो भी कंप्लीट हो जाता है। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने पार्शियल डिफरेंशिएशन इस कंसेप्ट के ऊपर तीन चार सम किए रहेंगे, ठीक है। जो लास्ट में पहला सम हो जाने के बाद लास्ट में जो सम किए दो तीन या फिर तीन चार, वो फंक्शन ऑफ अ फंक्शन इस कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड थे या फिर जस्ट कंपोजिट फंक्शन के ऊपर बेस्ड थे। तो आज के लेक्चर में लिए हुए प्रॉब्लम्स में कहीं पर भी अगर आपको डाउट होता है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म कर सकते हो, ठीक है। तो अभी के लिए ये लेक्चर यहीं पे स्टॉप कर देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।